हेलो फ्रेंड्स वेलकम इनुदे केरेर एकेडवी दोस्तों इंजीनियर्स की बंपर वैकेंसी आचुकी है इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इलेक्ट्रानिक्स इंस्ट्रुमेंटेशन सिविल और माइनिंग इंजिनिंग में से अगर आपने किसी में भी बीटक या बीई किया है तो और पदों की संख्या 864 अधर पुरी जनकरी आपको इस वीडियो में दी जाएगी जिसे कि आपको सब कुछ है मालूम हो सकते दोस्तों वीडियो को फटा फटा फट लाइक और सेर कर दीजिए आगे बढ़ते हैं इसे वीडियो में उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्स आहां देलवकी है जल्डे हैंड आपको इल्यक्रिकल इल्डेकल इलक्रोंइकS इन्स्टूमेंटेसंस शिव्ल और मायिनिंग है उन्च सब के लिए वेकें सी आट सोच पोस्ट यहां पर दिया गया है 4.000 से एक लाग ê 40.000 तक का यहां पर पे scale दिया गया है इनिशन पे आपको जो जो मिले की 40,000 की जो basic मिले की यह basic payment दिया गया है ये कम से कम आफ की साथ हजार रुपए starting में ही आपको मिलेगा executive ट्रेणि इंको bولते है जैसे ही इनकी training खतम हो जाती है इनको E1 grade में absorb किया जाता है यानि कि E1 executive 1 grade इसको E1 grade बोलते है जब आपका promotion हो जाएगा E1 grade जो होता है assistant engineer का grade होता है और E2 grade जो होता है वो engineer का होता है इसी तरह से आगे आप बढ़ते जाएंगे फिर deputy manager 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 इस तरह से आपकी growth होती जाएगी क्वालिफिकेशन देखिए यहाँ पर क्या मागा गया है कि bachelor degree आपके पास एक तो होनी चाहिए 65% number के साथ और यहाँ पर आपको जो है अगर SCST candidate है तो किवाल 55% number आपको मागे गए है इसके साथ साथ gate 2022 का valid score card भी आपके पास होना चाहिए आगे इसमें दिया गया है कि जो मतलब है जो category यहाँ पर दीक है इसे electrical engineering की पोस्ट के लिए कौन कोन अप्लाई कर सकता है तो यहाँ पर देख लिए यह सारी जो ब्रांच दी गए जिसके सामने वह सब इसमें अप्लाई कर सकते हैं जिसे mechanical engineering के लिए अगर पोस्ट है तो mechanical engineering इंडुस्ट में किया है पूरा गुरूप आप इंजिनिंग ब्रांच यहाँ पर दिया है माइनिंग इंजिनिंग के लिए जरूर यहाँ पर है कि आप माइनिंग इंजिनिंग में डिग्री रखते है तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे और अपर एज लिमिट यहाँ पर 27 साल दिया गया है जेनरल के लिए और EWS के लिए बाकी जो अन्ने के टेक्री के students है उनके लिए छूट है यहाँ पर गेट के scorecard के बारे में बताई दिया आपको और placement कहाँ प पर कराई जाएगी वन येर की training होगी उसके बाद जहाँ जहाँ इनके plant हैं उसमें से किसी में भी आपको रखा जा सकता है वेबसाइट देख लीजिए यह वेबसाइट दी गई है इस वेबसाइट से जाके आपको यहाँ पर farm बरना है और online application जो है 28-10-2022 से सुरू होगा 11-11-2022 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और apply करने का जो link है description box में link दे दिया जाएगा और यह जो pdf है यह भी आपको telegram group में share कर दी जाएगी तो जो student telegram group join नहीं किया है वहाँ पर join कर लें telegram group और इस भरती के बारे में अन्य चीज़ें आपको समय समय पर बताई जाएंगे खास करके जो mechanical engineering के student है वह जरू टेलिग्राम group join कर लें क्योंकि mechanical engineering के बारे में उनको काफी अच्छी information हमारे telegram group में मिलेगी तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं next वीडियो में धन पाणियो टारे में आपको में आपको के लित जाएंगे निए सुन्य गयार मारे में धनले यायूरवफर और जहा